प्यारे बच्चों, क्लास इलेवेंथ के लिए इकोनॉमिक्स विषय का सेट थ्री का हम लोग वीडियो देख रहे थे। फर्स्ट पार्ट के वीडियो में मैंने अति लघुत्तरीय और लघुत्तरीय प्रश्नों के उत्तर को बता दिए हैं। आज हम लोग दीर्घ उत्तरीय प्रश्नों के उत्तर को देखेंगे और इकोनॉमिक्स का आपका तीनों set, set one, set two, set three समाप्त हो जाएगा। यदि आप लोगों ने इन वीडियो को नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है। PDF में नोट्स चाहिए तो Economics+ ऐप को डाउनलोड कर लीजिए, उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए हम लोग आज कुछ नया सीखते हैं। ज़रूरी बात, चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को अर्थशास्त्र के बच्चों तक शेयर कीजिएगा। तो आप यहाँ देख सकते हैं पंद्रह नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित आंकड़ा से समांतर माध्य की गणना कीजिए। यहाँ वर्ग अंतराल दिया हुआ है, बारंबारता दिया हुआ है। ये मेरा सतत श्रेणी का क्वेश्चन है, मतलब कंटिन्यूअस सीरीज का। तो इसका हम लोग को समांतर माध्य ज्ञात करना है। तो वर्ग अंतराल को हम लोग क्लास इंटरवल सी आई में लिखेंगे और बारंबारता को एफ से डिनोट करेंगे। तो यहाँ लिख दिए बच्चों जीरो से दस, दस से बीस, बीस से तीस, तीस से चालीस। एफ भी लिख दिया आपका, जो यहाँ दिया हुआ है पाँच छः सात दो, यहाँ लिख दिए। अब हम लोग इसका मध्य बिंदु निकालेंगे। मध्य बिंदु कैसे निकलता है बच्चों? तो ये जो जीरो है इसको हम लोग एल वन मानते हैं और जो दस है उसको हम लोग एल टू मानते हैं। तो क्या करना है, मध्य बिंदु बराबर आपका होगा, मतलब मिड वैल्यू बराबर L one plus L two बटा टू, मतलब जीरो और दस को आपको जोड़ देना है और दो से भाग लगा देना है। तो मेरा कितना आ जाएगा बच्चों, पाँच आ जाएगा। उसके बाद पाँच आ जाएगा, फिर बीस और दस को जोड़ना है तीस, दो से भागा लगाएंगे पंद्रह, फिर आपका पच्चीस, ये दोनों को जोड़ के, फिर ये दोनों जोड़ के पैंतीस आ जाएगा। मध्य बिंदु निकालने के बाद हम लोग इसका फॉर्मूला को देखते हैं। फॉर्मूला क्या कहता है बच्चों, तो इसका फॉर्मूला है एक्स बार बराबर A plus sigma F D X dash बटा सिग्मा एफ इंटू आई। तो यहाँ पर सबसे पहले हमको क्या है, ए निकालना होगा, ए मतलब काल्पनिक माध्य, फिर हमको डी एक्स निकालना होगा, फिर डी एक्स डैश निकालना होगा, फिर एफ और डी एक्स डैश को गुना करना होगा और फिर इसको सिग्मा करना, मतलब इस सारा को जोड़ देना है, फिर सिग्मा एफ को जोड़ देना है और साथ में आई भी निकालना है। तो इतना काम हमको टेबल में करना है बच्चों। तो ये सारा चीज़ हम लोग को फार्मूला से ही पता चलेगा। तो हम लोग ए निकालेंगे, ए मतलब काल्पनिक माध्य, इससे कोई नंबर को हम मान लेंगे, जैसे हम पाँच मान लिए, आप पंद्रह भी मान सकते हैं, पच्चीस भी मान सकते हैं, आंसर पर कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा, इससे बाहर से भी अंक आप ले सकते हैं। अब क्या करेंगे बच्चों, ये पाँच और ये पाँच को घटा देंगे तो जीरो, फिर पंद्रह माइनस पाँच कितना बचेगा बच्चों, दस, फिर पच्चीस माइनस पाँच बीस, पैंतीस माइनस पाँच करेंगे तो तीस बचेगा।
डी एक्स डैश मेरा ज्ञात हो गया। अब हम लोग डी एक्स डैश ज्ञात करेंगे, मतलब डी एक्स डैश। तो डी एक्स डैश ज्ञात करने के लिए क्या करना है बच्चों, हम लोग देखेंगे यहाँ 20 और या 10 को घटा दीजिए, मतलब कितना का अंतर आपका वर्ग अंतराल में जा रहा है। तो 20 और 10 को घटाएंगे तो 10, 30 में से 20 को घटाइएगा तो भी 10 आएगा, इसका मतलब 10 का अंतर जा रहा है। तो यहाँ आई जो होगा मेरा क्या हो जाएगा, 10 हो जाएगा। तो जो आई निकालेंगे वो मेरा कहलाएगा डी एक्स डैश कहलाएगा। तो डी एक्स डैश निकालेंगे कैसे, तो ये, ये 10 में ये 0 को भागा लगा दें तो 0 हो गया, ये 10 में ये 10 को भागा लगा देंगे तो 1 हो जाएगा, फिर ये 10 से 20 में भागा लगाएंगे तो 2 हो जाएगा, और ये 30 में भागा लगाएंगे तो 3 हो जाएगा। डी एक्स डैश ज्ञात हो गया। अब क्या करेंगे, ये एफ और डी एक्स डैश को आपस में गुना कर देंगे। तो 5 को 0 से गुना करेंगे तो 0, 6 को 1 से गुना करेंगे तो 6, 7 को 2 से गुना करेंगे तो 14 और 2 को 3 से गुना करेंगे 6। अब सभी को क्या करेंगे, जोड़ देंगे बच्चों, तो मेरा आ जाएगा 26 और सिग्मा एफ को जोड़ेंगे तो आ जाएगा मेरा 20। अब हम लोग इसको फॉर्मूला में बैठा देंगे। फॉर्मूला क्या कह रहा है बच्चों, तो यहाँ माध्य बराबर मतलब एक्स बार बराबर ए, ए मेरा कितना था, 5 माने थे, sigma F D X dash मतलब जोड़ने पर जो आया था कितना आया था, 26। देख लीजिए अगर आपको कन्फ्यूजन है तो यहाँ पर देख लीजिए 26 आया है इसको जोड़ने पर, और सिग्मा एफ कितना आया है, 20 आया है। तो बस यही मान को हम लोग को यहाँ बैठा देना है। Sigma F D X dash कितना में बैठा, 26, सिग्मा एफ मेरा 20 और आई कितना था, 10 था। अब इसको हम लोग सॉल्व कर देंगे तो 10 दूनी 20 और 13 दूनी 26, मतलब 5 प्लस 13 कितना हो जाएगा बच्चों, 18। यही मेरा माध्य ज्ञात हुआ, 18 मेरा क्या हुआ, माध्य ज्ञात हो गया। कोई कंफ्यूजन नहीं है इसमें। तो माध्य हम लोग को पता चल गया 18। अब हम लोग 16 नंबर क्वेश्चन की ओर चलते हैं। 16 नंबर क्वेश्चन है, एक्स तथा वाई के बीच सहसंबंध गुणांक को परिकलित कीजिए। तो यहाँ एक्स दिया हुआ, वाई दिया हुआ, कुछ नहीं करना है, सब एक्स को हम लोग लिख देंगे टेबल में, वाई को लिख देंगे, एक्स का स्क्वायर कर देंगे। एक्स का स्क्वायर मतलब पचासी गुने पचासी, पचासी गुने पचासी अगर आप कीजिएगा तो आपका आ जाएगा 7225। उसी तरह 60 गुना 60 करेंगे, फिर 55 गुना 55 करेंगे, 65 गुना 65 करेंगे और 75 गुना 75 करेंगे तो एक्स स्क्वायर में निकल गया इतना। उसके बाद वाई का स्क्वायर करेंगे, मतलब 60 गुना 60 3600, 48 गुना 48, 49 गुना 49 इतना आ जाएगा, 50 गुने 50 इतना आ जाएगा, 55 गुने 55 इतना आ जाएगा। इसको कर बाद आपको क्या करना है, एक्स और वाई को गुना कर देना, मतलब 85 को 60 से गुना कर दीजिए, फिर 60 को 48 से गुना कर दीजिए, 55 को 49 से गुना कर दीजिए, 65 को 50 से गुना कर दीजिए। गुना करने के बाद आएगा जो आएगा सारा को हम लोग को क्या करना है, जोड़ देना है। इसको जोड़ दिए, इसको जोड़ दिए, इसको जोड़ देंगे सिग्मा एक्स वाई हो गया, इसको जोड़ दिया सिग्मा वाई स्क्वायर हो गया, इसको जोड़े हैं सिग्मा एक्स स्क्वायर हो गया। अब सारा को फॉर्मूला में बैठा देंगे तो यहाँ देख सकते हैं आर बराबर मेरा है sigma X Y minus sigma X गुना सिग्मा वाई बट्टा एन। सिग्मा एक्स वाई कितना है मेरा, तो देखिए यहाँ सिग्मा एक्स वाई मेरा है अट्ठारह हज़ार पचास, तो यहाँ बैठा दिए। फिर है सिग्मा एक्स तीन सौ चालीस बैठा दिए, फिर है सिग्मा वाई दो सौ बासठ बैठा दिए। एन हो गया मेरा पदों की संख्या, मतलब एक दो तीन चार पाँच, तो एन हो गया मेरा पाँच। फिर आपका sigma X square, sigma X square कितना है बच्चों, ये है तेईस हज़ार सात सौ, तो तेईस हज़ार सात सौ को बैठा दिए, तेईस हज़ार सात सौ यहाँ बैठ गया। उसके बाद है सिग्मा एक्स, यहाँ सिग्मा एक्स है तो सिग्मा एक्स है मेरा तीन सौ चालीस, तीन सौ चालीस बैठा, इस पर स्क्वायर है तो स्क्वायर लगा दिए, और फिर बट्टा में एन है पाँच। उसी तरह सिग्मा वाई स्क्वायर निकालें, सिग्मा वाई स्क्वायर कितना है यहाँ तेरह हज़ार आठ सौ तीस, तो यहाँ लिख दिए तेरह हज़ार आठ सौ तीस। फिर सिग्मा वाई है तो सिग्मा वाई है मेरा दो सौ बासठ, उसका स्क्वायर लगा दिए, एन हो गया पाँच। अब इसको सॉल्व कर देंगे, इसको इससे गुना कर दिए तो इतना आ गया बच्चों। और यहाँ क्या कर दिए, तीन सौ चालीस का स्क्वायर कर दिए, मतलब तीन सौ चालीस गुने तीन सौ चालीस आपका इतना आ जाएगा। और यहाँ दो सौ बासठ गुने दो सौ बासठ कीजिएगा इतना आ जाएगा। उसके बाद इसको इसमें भागा लगा देंगे तो इतना आ जाएगा, इसको इसमें भागा लगाएंगे तो इतना आएगा, इसको इसमें भागा लगाएंगे इतना आ जाएगा। अब इसको क्या करेंगे, इसको इससे माइनस कर देंगे और इसको इससे माइनस करेंगे और इसको इससे माइनस करेंगे, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये आ, आ गया। अब इसका 580 का क्या करेंगे, वर्गमूल निकाल देंगे इतना, और 101.2 का वर्गमूल निकालेंगे इतना। फिर ये दोनों को आपस में गुना कर देंगे इतना आ जाएगा, ऊपर है 234, भागा लगा देंगे तो मेरा आर बराबर कितना निकल जाएगा 0.96। तो 0.96 आ गया। इसका मतलब है कि अगर प्लस माइनस वन से लेकर प्लस माइनस जीरो पॉइंट पचहत्तर के बीच अगर आपका मान आता है तो इसको हम लोग उच्च सहसंबंध कहते हैं। तो ये मेरा क्या हो गया, यह उच्च सहसंबंध है। यहाँ हम याद के लिए आपका लिख दिए हैं, जब दो श्रेणियों में सहसंबंध की काफ़ी मात्रा हो तो वह उच्च सहसंबंध कहलाता है। ऐसी स्थिति में आर का मूल्य प्लस वन प्लस माइनस वन से प्लस माइनस जीरो पॉइंट पचहत्तर के बीच पाया जाता है। सत्रह नंबर क्वेश्चन है, निर्धनता निवारण सरकार की समृद्धि आधारित रणनीति की व्याख्या कीजिए। तो इसका आंसर यहाँ से शुरू होगा बच्चों, ये वाला लाइन नहीं लिखना है, ये मिसप्रिंट हो गया है, मतलब टाइप हो गया है, इसको छोड़ दीजिएगा। यहाँ से शुरू करना आपका। सरकार की वर्तमान निर्धनता, तो निर्धनता निरोधी रणनीति मोटे तौर पर दो कारकों, आर्थिक समृद्धि को प्रोत्साहन और लक्षित निर्धनता निरोधी कार्यक्रमों पर निर्भर है। यह कई योजनाओं और कार्यक्रमों पर भी आधारित है। उनमें से कुछ का उल्लेख नीचे दिया गया। पहला है राष्ट्रीय काम के बदले अनाज कार्यक्रम। यह कार्यक्रम 2004 में देश के सबसे बड़े सबसे पिछड़े 150 जिलों में लागू किया गया था। यह कार्यक्रम उन सभी ग्रामीण निर्धनों के लिए है जिन्हें मजदूरी पर रोजगार की आवश्यकता है और जो अकुशल शारीरिक काम करने के इच्छुक हैं। दूसरा है प्रधानमंत्री रोजगार योजना। इस कार्यक्रम को उन्नीस सौ तिरानवे में आरंभ किया गया था। इसका उद्देश्य ग्रामीण और नगरीय क्षेत्रों में शिक्षित बेरोजगार युवाओं के लिए स्वरोजगार के अवसर सृजित करना है। तीसरा है आपका बच्चों ग्रामीण रोजगार सृजन कार्यक्रम। यह कार्यक्रम को उन्नीस सौ पंचानवे में प्रारंभ किया गया। इस कार्यक्रम का उद्देश्य ग्रामीण क्षेत्रों और छोटे शहरों में स्वरोजगार के अवसर सृजित करना है। दसवीं पंचवर्षीय योजना में इस कार्यक्रम के अंतर्गत 25 लाख नए रोजगार के अवसर सृजित करने का लक्ष्य रखा गया। अगला है प्रधानमंत्री ग्रामोदय योजना। इस कार्यक्रम को 2000 में आरंभ किया गया। इस योजना के अंतर्गत गांव में मूलभूत सुविधाओं के लिए राज्यों को अतिरिक्त केंद्रीय सहायता प्रदान की जाती है। फिर है आपका लास्ट महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम 2005। इस अधिनियम को सितंबर 2005 में पारित किया गया था। इस अधिनियम का नाम बदलकर महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम कर दिया गया है। इस कार्यक्रम के अंतर्गत अगर आवेदक को 15 दिन के अंदर रोजगार उपलब्ध नहीं कराया गया तो वह दैनिक बेरोजगारी भत्ते का हकदार होगा। अगला क्वेश्चन है, कृषि विपणन से आप क्या समझते हैं? भारत में कृषि विपणन प्रक्रिया की बाधाओं को लिखिए। कृषि विपणन मतलब जहां हम लोग कृषि उत्पादक सामग्री का बिक्री करते हैं वो कृषि विपणन है। कृषि विपणन वह प्रक्रिया है जिसमें जिससे देश भर में उत्पादित कृषि पदार्थों का संग्रहण, भंडारण, भंडारण हो जाएगा बच्चों, यहाँ थोड़ा सा मिसप्रिंट हो गया है, प्रसंस्करण, परिवहन, पैकिंग, वर्गीकरण और वितरण आदि किया जाता है। कृषि विपणन प्रक्रिया की बाधा तो तोल मोल में हेराफेरी हो जाता है, खातों में गड़बड़ी, बाजार में प्रचलित भावों का पता ना होना, अच्छी भंडार सुविधाओं का अभाव, किसानों में जागरूकता का अभाव, किसानों की आय का निम्न स्तर और साख विस्तार का अभाव। और आपका लास्ट क्वेश्चन है बच्चों, भारत में भू क्षय के लिए उत्तरदायी कारकों की व्याख्या कीजिए। तो भूमि के कणों को अपने मूल स्थान से हटने एवं दूसरे स्थान पर एकत्र होने की क्रिया को भूक्षय या मृदा अपरदन कहते हैं। भूक्षरण का अर्थ तो पहला, पोषक तत्वों की कमी के कारण मिट्टी की प्राकृतिक उर्वरता का नुकसान होता है। फिर है कम वनस्पति आवरण होता है, मिट्टी की विशेषता में परिवर्तन होता है, मिट्टी के दूषित होने से जल संसाधनों का प्रदूषक जिसके माध्यम से पानी जमीन में चला जाता है या जल निकायों में बह जाता है। फिर है पर्यावरण में असंतुलित होने के कारण जलवायु परिस्थितियों में परिवर्तन। फिर भूमि क्षरण के कारण तो वनों की कटाई, लकड़ी, ईंधन और वन उत्पादकों की बढ़ती मांग के कारण वनों की कटाई तेज तेज दर से हो रही है, जिसके परिणाम स्वरूप भूमि संसाधनों का क्षरण हो रहा है। फिर है अतिचारण, अत्यधिक चराई मतलब जो बकरी गाय ये सब आ, माने घास जो खाते हैं वो चराई कहलाता है। का तात्पर्य मवेशियों द्वारा घास और अन्य हरे पौधों को अत्यधिक खाने से है। इसके परिणाम स्वरूप वनस्पति की कम वृद्धि, पौधों की प्रजातियों की विविधता में कमी, अवांछित पौधों की प्रजातियों की अत्यधिक वृद्धि, मिट्टी का कटाव और मवेशियों की आवाजाही के कारण भूमि का क्षरण होता है। अगला पॉइंट है बच्चों, कृषि पद्धतियाँ। आधुनिक कृषि पद्धतियों, उर्वरकों और कीटनाशकों के अत्यधिक उपयोग से खेती की भूमि की प्राकृतिक गुणवत्ता और उर्वरता पर प्रतिकूल प्रभाव डाला है। फिर है औद्योगिकरण। देश के आर्थिक विकास के लिए उद्योगों के विकास से अत्यधिक वनों की कटाई और भूमि का उपयोग इस तरह से होता है कि इसने अपनी प्राकृतिक उन्नयनता गुणवत्ता खो दी है। फिर है शहरीकरण। जनसंख्या में वृद्धि और अधिक आवासीय क्षेत्रों और वाणिज्यिक क्षेत्रों की मांग भी भूमि क्षरण के कारणों में से एक है। तो बच्चों, आपका Economics Class 11th का सारा मॉडल सेट मैंने करा दिया है। आप लोग बढ़िया से इसको याद कर लीजिएगा और वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.